राधे राधे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, जल्द ही 26 अगस्त 2024 दिन सोमवार को श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पावन पर्व आने वाला है। प्रत्येक वर्ष भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के रूप में ये पर्व पूरे देश में मनाया जाता है। कृष्ण जन्मोत्सव के दिन लोग व्रत रखते हैं और रात में 12 बजे कान्हा के जन्म के बाद उनकी पूजा करके व्रत का पारण करते हैं। इस दौरान भगवान को तरह तरह के पकवान अर्पित करते हैं और उन्हें झूला झुलाते हैं आदि बहुत सारे कार्य करते हैं, जिनमें जाने अनजाने कुछ गलतियां कर देते हैं, जिसकी वजह से व्रत खंडित हो सकता है, जीवन में दरिद्रता आ सकती है और प्रभु नाराज हो सकते हैं। तो चलिए जानते हैं जन्माष्टमी के दिन किन कार्यों को करना चाहिए और किन कार्यों को करने से बचना चाहिए। पर उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखिए। सबसे पहले जन्माष्टमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। कपड़े पहनते समय इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि कपड़े काले रंग के ना हो, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कपड़े को तमस बताया गया है, जो अंधकार का प्रतीक है और जन्माष्टमी अंधकार में प्रकाश का उत्सव है, तो इसलिए पीले या गुलाबी वस्त्र पहनकर पूजा करें। 2. श्री कृष्ण भगवान विष्णु के 8वें अवतार हैं और तुलसी विष्णु जी को बेहद प्रिय है। ऐसे में कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भूल कर भी तुलसी की पत्तियां नहीं तोड़नी चाहिए। पूजा में श्री कृष्ण को अर्पित करने के लिए एक दिन पहले ही तुलसी को तोड़कर रख लेना चाहिए, क्योंकि तुलसी के पत्तों को बासी नहीं माना जाता है। तीसरा, श्री कृष्ण भगवान की पूजा करने में कभी भी बासी फूलों का उपयोग नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से आपकी पूजा खंडित हो सकती है, तो पूजा में ताजे फूल ही अर्पित करें। चौथा, जिस तरह से एकादशी के दिन चावल खाना वर्जित माना गया है, ठीक उसी तरह से जन्माष्टमी के दिन भी यदि आप व्रत नहीं भी रख रहे हैं तो भी चावल नहीं खाना चाहिए। पांचवा, जन्माष्टमी के पर्व पर हमें सात्विक भोजन ही करना चाहिए। इस दिन भोजन में लहसुन प्याज का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि लहसुन प्याज को तामसिक श्रेणी में रखा जाता है। साथ ही इस दिन भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। 6. भगवान कृष्ण को गाय बेहद प्रिय है। बचपन में वे ग्वाल बाल के साथ गाय चराने जाया करते थे, इसलिए जन्माष्टमी या किसी भी दिन गाय या बछड़े को भूल कर भी न मारे, नहीं तो कान्हा रुष्ट हो सकते हैं। वहीं अगर आप गायों की सेवा करते हैं तो भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं। 7. भगवान श्री कृष्ण के लिए हम सभी प्राणी समान हैं, इसलिए कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भूल कर भी किसी का अनादर या अपमान न करें। 8. श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर शालिग्राम के रूप में भगवान कृष्ण का अभिषेक करना बेहद मंगलकारी माना जाता है, इसलिए श्री कृष्ण का शंख के माध्यम से ही जल या दूध से अभिषेक करें। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। 9. श्री कृष्ण के अभिषेक के बाद उन्हें स्वच्छ कपड़े, आभूषण, मुकुट पहनाकर श्रृंगार करें।
साथ ही इस दिन पूजा से पहले सुगंधित फूलों से भगवान कान्हा की झांकी सजाएं। 10. भगवान कृष्ण को माखन और मिश्री बहुत अति प्रिय है, इसलिए इस दिन लड्डू गोपाल को खीर, माखन, मिश्री, दूध की मिठाई, पंजीरी आदि का भोग लगाएं। साथ ही उसमें तुलसी के पत्ते जरूर डालें। ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं, साथ ही अपना आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो इन सभी बातों का ध्यान रखिए और वीडियो को लाइक कर कमेंट में जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।